Welcome dear students, Brahmastra PYQ series में आज आपका टॉपिक है डिफरेन्शियल कॅल्क्युलस। इसका मतलब ये हुआ कि इसी एक लेक्चर में आपको लिम, लिमिट, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, डिफरेंशिएशन के methods and application of derivative, ये सारे टॉपिक्स आपको डिफरेन्शियल कॅल्क्युलस में आपको एक साथ मिलेंगे। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है और इस इंटरवल में, इस इंटरवल में पूछा है कि कौन से नंबर्स के लिए नॉट कंटिन्यूअस है। लेकिन इससे पहले मैं इसका डेफिनेशन बनाना चाहता हूं। Mod x square minus one का डेफिनेशन क्या होता है? X square minus one if x square greater than one and it is one minus x square if x square एक से कम होगा तो यहां इक्वल भी ले सकते हो आप, ठीक है। तो मेरा इंटरवल है माइनस टू टू टू, तो इस इंटरवल को पहले ब्रेक करेंगे। फर्स्ट केस हम क्या लेंगे? फर्स्ट केस लेंगे, इंटरवल लेंगे, यक्स लेंगे आपका माइनस टू से प्लस माइनस वन के बीच में, ओपन, हाँ open, minus two to minus one के बीच में। तो फंक्शन क्या बनेगा बच्चा? आपको पता है कि इस इंटरवल में स्टेप क्या होगा? माइनस टू होगा, स्टेप होगा माइनस टू। अच्छा, ये मॉडुलस कैसे बिहेव करेगा? अगर इस इंटरवल के स्क्वायर किए जाए तो क्या होगा? स्क्वायर्स वन टू फोर, मतलब इसके स्क्वायर एक से बड़े हैं। इसका मतलब कि मुझे ये वाला डेफिनेशन यूज करना है, तो ये वाला आपका बना x square minus one plus sine of pi upon step कितना है? माइनस टू है, थ्री माइनस टू कितना? वन, माइनस, देखो माइनस टू, ये आपका यक्स का इंटरवल ये है ना, इसमें अगर मैं वन ऐड करता हूं, वन ऐड करता हूं तो मुझे यक्स प्लस वन का इंटरवल मिलेगा ऐसे, यक्स प्लस वन का इंटरवल क्या मिलेगा ऐसे, माइनस वन टू जीरो, ठीक है। इसका स्टेप क्या होता है? माइनस वन, तो ये बन गया आपका माइनस वन। तो देखिए, तो minus two x square plus two plus sine pi कितना होता है? जीरो, और माइनस माइनस प्लस वन, तो ये क्या बना? ये three minus two x square बना। अभी सेकंड इंटरवल क्या लेंगे? सेकंड इंटरवल लेंगे ऐसे माइनस वन टू जीरो वाला। तो इस बार फंक्शन क्या बिहेव करेगा? इसका स्टेप क्या होगा बेटा? माइनस वन होगा। अच्छा, इसके स्क्वायर क्या होंगे? जीरो से एक के बीच में, मतलब आपका स्क्वायर, इसका स्क्वायर जीरो से एक के बीच में, मतलब ये वाला डेफिनेशन लगेगा। तो ये होगा आपका वन माइनस एक्स स्क्वायर, plus sine of pi upon three और ये minus one, three minus one कितना, टू। और यदि ये आपका यक्स का इंटरवल है, इसमें वन ऐड करेंगे तो क्या होगा, वन ऐड करेंगे तो आपका इंटरवल बनेगा ऐसे, और इसके सा, सारे स्टेप क्या होंगी, जीरो होंगे। तो ये वाली टर्म तो जीरो हो गई। तो क्या हो रहा है, आगे पढ़ो, minus one plus x square plus one, यानी कि आपका मिल रहा है सिर्फ यक्स स्क्वायर, है ना। आपका सेकंड फंक्शन क्या मिल रहा है आपको, यक्स स्क्वायर। आपका सेकंड फंक्शन आपको मिलता हुआ दिख रहा है x square. Next third interval हम लेंगे जीरो से लेके, जीरो यहां पे ओपन रखा था, जीरो से लेके वन तक। देखो हमको जाना है टू तक। अच्छा, इस बार फंक्शन कैसे बिहेव करेगा, इस बार फंक्शन देखो ये, ये तो जीरो होगा ना, तो ये जीरो होगा और जीरो इंटू एनीथिंग जीरो होगा, तो बात खत्म। Plus sine of pi upon three, क्योंकि इसका स्टेप क्या होगा, जीरो। और x प्लस वन का इंटरवल क्या होगा, x प्लस वन का इंटरवल होगा वन टू टू, मतलब स्टेप कितना, स्टेप कितना वन, स्टेप कितना वन। तो एफ ऑफ एक्स आपका क्या आएगा, एफ ऑफ एक्स आपका है ना, क्योंकि ये टर्म जीरो हो गई पूरा। साइन पाई बाय थ्री कितना होता है, साइन पाई बाय थ्री होता है root three by two minus one. इस बार आपका फंक्शन क्या हो रहा है, root three by two minus one, ठीक है, ओके। आपका स्टेप यक्स कहां पे लाई हो रहा है, जीरो टू वन में। अगर मैं वन ऐड कर दूं तो ये, तो इसके स्टेप एक्स क्या होंगे, वन होंगे। तो ये आपका डेफिनेशन क्लियर है। अभी अभी फोर्थ एंड लास्ट इंटरवल लेंगे एक से लेके टू तक, तो फंक्शन क्या बिहेव करेगा, इसका स्टेप होता है वन इन ब्रैकेट इसके स्क्वायर क्या होंगे, वन टू फोर, मतलब स्क्वायर यक्स स्क्वायर एक से बड़ा है, तो डेफिनेशन क्या लगेगी, यक्स स्क्वायर माइनस वन लगेगी। डेफिनेशन क्या लगेगी, यक्स स्क्वायर माइनस वन लगेगी, plus sine of pi upon इसका स्टेप है वन, वन प्लस कितना थ्री। अच्छा, यक्स प्लस वन का स्टेप क्या होगा, टू टू थ्री, तो ये आएगा माइनस टू, ये क्या आएगा माइनस टू। बात आ रही है समझ में? तो equal to x square minus one plus sine pi by four यानी one by root two minus two, तो ये बन गया x square plus one by root two minus three. सारे फंक्शंस मेरे पास बन गए, सारे फंक्शंस मेरे पास अभी यहां पे बन गए। इससे मतलब क्या है, है ना। X प्लस वन का इंटरवल क्या रहेगा, टू टू थ्री। तो ये अपना फंक्शन अभी यहाँ पे बन गया। तो ये सारे फंक्शंस एक साथ करेंगे अभी। तो f of x equal to क्या है, सबसे पहले f of x equal to है सबसे पहले आपका three minus two x square, three minus two x square. अगर x लाई होता है माइनस टू से माइनस वन के बीच में, माइनस टू से माइनस वन के बीच में, ठीक है। देन अगर आपका x लाई होता है माइनस वन टू जीरो में तो ये x स्क्वायर है। अगर आपका x लाई होता है माइनस वन टू जीरो में तो ये x स्क्वायर है, और ये root three by two minus one है अगर ये होता है जीरो टू वन के बीच में, और ये x square plus one by root two minus three है अगर x लाई होता है वन टू टू के बीच में। तो माइनस वन पे कंटिन्यूटी चेक करो, माइनस वन पे कंटिन्यूटी क्या रहेगी, माइनस वन का square plus one, three minus two कितना प्लस वन, और माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, मतलब left hand limit right hand limit and function value same है। तो जीरो, अ, माइनस वन पे फंक्शन कंटिन्यूअस है क्या, है, माइनस वन पे कंटिन्यूअस है। आगे, अ, जीरो पे कंटिन्यूअस है क्या, बिल्कुल नहीं। वन पे कंटिन्यूअस है क्या, बिल्कुल नहीं। आप वैल्यू पुट अप करके देख सकते हो। तो f is discontinuous at x equal to zero comma one. तो पूछा क्या था क्वेश्चन में, पूछा था कि फंक्शन, अ, नंबर ऑफ पॉइंट्स, तो नंबर ऑफ पॉइंट्स कितने मिले, दो। ओके, सो ये क्वेश्चन है आपका, अ, इसने बोला है कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है तो टेन माइनस ए बी की वैल्यू निकालो। किसकी वैल्यू निकालो, टेन माइनस ए बी की वैल्यू निकालो। अभी टेन माइनस ए बी का अगर वैल्यू मुझे फाइंड करना है तो आपको पता है कि कोई फंक्शन, कोई फंक्शन आपका क्या होता है, कोई फंक्शन अगर कंटिन्यूअस होता है तो L H L, R H L और फंक्शन वैल्यू तीनों पार्ट सेम होंगे। अच्छा, by the way f of zero कितना है, सिर्फ आर एच एल के साथ सॉल्व करेंगे। एफ ऑफ जीरो कितना है, अगर मैं जीरो रखूँ तो ये माइनस ए है ना, और आर एच एल क्या है, limit x tends to zero plus जो भी आपका फंक्शन है। चलो इस फंक्शन को सिंप्लीफाई किया जाए। X tends to zero plus, इसमें से साइन टू एक्स कॉमन निकालो, साइन टू एक्स कॉमन निकाला sir, one upon cos two x minus one बचा, whole divided by b x cube equal to minus a.
यहां से एक यक्स इसको देंगे तो limit x tends to zero plus sine two x upon x और one minus cos two x upon x square. तो बचा क्या, one upon b cos two x बचा, इक्वल टू माइनस ए। आपको पता है कि इसका वैल्यू क्या होता है, टू होता है, क्योंकि टू एडजस्ट करना पड़ेगा। इसका वैल्यू क्या होगा, वन बाई टू होगा, और लिमिट पुटअप करेंगे तो कॉस जीरो वन मतलब वन बाई बी हुआ, तो ये कैंसिल, तो ए बी इक्वल टू कितना आ रहा है, minus one. A B equal to कितना आ रहा है, माइनस वन। आ रही बात समझ में? अच्छा, यहाँ पे टू एक्स है ना, तो ये वन बाय फोर होगा, यहाँ पे वन बाय फोर होगा। देखो यहाँ पे ये टू आएगा, इसका वैल्यू एंगल टू एक्स है ना, तो मुझे फोर मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब one by two into four into one upon b equal to minus a. तो टू टू जा, तो ए बी कितना मिला, माइनस फोर, तो टेन माइनस ए बी कितना मिला, फोर्टीन। टेन माइनस ए बी कितना मिला, फोर्टीन। हाँ, तो अभी ये क्वेश्चन है आपका, आ, ये ऐसे फंक्शन दिया रख, दिया हुआ है आपको और बोला है कि फंक्शन कंटिन्यूअस है टू के लिए। आपको पता है कि इस बार क्या होगा, L H L, R H L और फंक्शन वैल्यू ये सारे कैसे होंगे, सेम होंगे। ठीक है, तो सर एल एच एल कैसे निकाले? देखो एल एच एल निकालने के लिए लैम्बडा, ये मॉडुलस क्या होता है, mod of x minus two into x minus three. ठीक है, मॉडुलस सेपरेट करेंगे, ऐसे होगा। तो इसके डेफिनेशन से x दो से छोटा है तो ये टू माइनस एक्स बिहेव करेगा। और देखो ना यहाँ पे x माइनस टू का डेफिनेशन क्या है, x माइनस टू अगर x दो से बड़ा, टू माइनस एक्स अगर x दो से छोटा। Similarly mod of x minus three का डेफिनेशन क्या है, x माइनस थ्री अगर x तीन से बड़ा और x, अ, थ्री माइनस एक्स अगर x तीन से छोटा। यहाँ पे x तीन से छोटा है ना, तो ये क्या बनेगा, ये भी बनेगा three minus x. Minus minus common निकालेंगे तो ये बनेगा x माइनस थ्री। किसके लिए, इसके लिए। तो लैम्बडा इंटू क्या मिला, x minus two x minus three upon mu, ये वाला फंक्शन। यहां से माइनस कॉमन निकालो पहली बात तो, अगर मैं यहां से माइनस कॉमन निकाल लेता हूं तो ये क्या बनेगा, x square minus five x plus six, मतलब ऊपर का ही फंक्शन बन गया है ना। हाँ, तो ये बनेगा x minus two x minus three equal to R H L क्या है, देखो x ग्रेटर देन टू मतलब x दो से तो बड़ा है लेकिन एकदम क्लोज होता है ना x लिमिटिंग वैल्यू में, यानी x है टू पॉइंट समथिंग तो उसका स्टेप टू होगा।
तो यहां पे क्या आएगा, limit x tends to two plus e power tan of x minus two और ये भी x minus two equal to कितना, म्यू। तो lambda upon minus mu is equal to e power one e equal to mu. तो म्यू की वैल्यू तो मिल गई, ई है, तो म्यू कितना है, ई है, तो लैम्बडा क्या होगा, देखो ये माइनस ई मतलब माइनस ई स्क्वायर होगा। तो मुझे अभी क्या फाइंड करना है, मुझे फाइंड करना है लैम्बडा प्लस म्यू यानी ई माइनस ई स्क्वायर। तो ये आपका आंसर आना चाहिए, ठीक है। अभी देखो ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कंसिडर द फंक्शन, ये फंक्शन दिया हुआ है p of x polynomial है such that p double dash x constant है। मतलब जिस फंक्शन का सेकंड डेरिवेटिव कांस्टेंट होगा वो फंक्शन कैसे होगा, वो सेकंड डिग्री होगा, क्योंकि एक बार डेरिवेटिव निकालोगे फर्स्ट डिग्री बनेगा और उसके बाद और एक बार डेरिवेटिव निकालोगे कांस्टेंट बनेगा। तो p ऑफ x आपका, p ऑफ x जो है वो आपका सेकंड डिग्री पॉलिनोमियल है, इतना मुझे पता है, सेकंड डिग्री पॉलिनोमियल है इतना मुझे पता है। और क्योंकि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है x इक्वल टू टू के लिए, इसका मतलब कि लिमिटिंग वैल्यू जो रहेगी वो फंक्शन वैल्यू की इक्वल होगी। मतलब ये लिमिट एग्जिस्ट करती है, आंसर सेवन है मतलब ये लिमिट एग्जिस्ट करती है। लिमिट एग्जिस्ट करने के लिए जीरो बाय जीरो फॉर्म आना चाहिए, नीचे तो जीरो आ रहा है, ऊपर भी जीरो आना चाहिए। इसका मतलब to get zero by zero form अब हम कह सकते हैं कि p of x have factor x minus two, क्योंकि तभी तो जीरो बाय जीरो फॉर्म आएगा। इसका मतलब p ऑफ x आपका बेटा बना x minus two into a x plus b, second degree polynomial. अब सर ये ए और बी कैसे निकाले, ठीक है, तो मैं इसमें रख देता हूं limit x tends to two x minus two into a x plus b whole divided by sine of x minus two equal to seven. ये इतना क्या बना, वन बना, और लिमिट पुटअप करेंगे तो two a plus b equal to seven बना, ये मेरा फर्स्ट इक्वेशन। और p of three equal to nine भी दिया है, पी ऑफ थ्री यानी कितना रहेगा, थ्री माइनस टू वन, और ये Three a plus b equal to nine, ये सेकंड इक्वेशन मिला। चलो इसे सॉल्व करेंगे तो b भी cancel, minus a equal to minus two, तो ए कितना बना बेटा टू। अगर ए टू है मतलब थ्री टू जा सिक्स, तो बी कितना है, बी थ्री है। ए और बी के वैल्यूज मिल गए बेटा, तो इसमें रखेंगे पी ऑफ एक्स में और पी ऑफ फाइव निकालेंगे। ठीक है, यहीं पे निकाल लेता हूं। पी ऑफ फाइव क्या बनेगा, यक्स कितना है अपना five minus two three into a, a कितना है टू, टू इंटू कितना फाइव प्लस बी कितना है थ्री, तो थ्री इंटू टेन प्लस थ्री, मतलब आपका आंसर आना चाहिए बहुत शान से थर्टी नाइन। अब ये डिफ्रेंशिएशन वाला क्वेश्चन दिख रहा है मुझे, तो ये फंक्शन दे रखा है ऐसे, और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ये इंटरवल, इस इंटरवल पे सारा खेल है। तो यहाँ पे अगर इस इंटरवल की हम बात करें तो आपको एक चीज समझ में आ रही होगी कि यक्स पाई बाय टू से पाई मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में है। यक्स कहाँ पे है, सेकंड क्वाड्रेंट पे। देखो y ऑफ यक्स और मुझे dy by dx निकालना है, कॉट इनवर्स यहाँ पे क्या वैल्यू होगी, यहाँ पे वैल्यू होगी mod of cos x by two plus sine x by two plus यहाँ पे भी cos x by two minus sine x by two का मॉड डिवाइडेड बाय यहाँ पे आएगी value mod x by two plus sine x by two, ठीक है, और यहाँ पे minus mod cos x by two minus sine x by two. चलो अभी एक काम करो, कॉट इनवर्स ये इसका तो कोई सवाल ही नहीं, ये तो पॉजिटिव रहेगा सेकंड क्वाड्रेंट पे भी, cos x by two plus sine x by two second quadrant की कोई वैल्यू ले लो। इसके बारे में जरा सोचो क्योंकि यहाँ पे माइनस साइन है, यहाँ पे माइनस साइन है, तो अब x बाई टू कहाँ पे होगा, pi by four to pi by two में होगा। X बाई टू का इंटरवल क्या होगा, ये होगा pi by four to pi by two. सोचना जरा कि pi by four to pi by two में बड़ा कौन होता है, साइन बड़ा होता है, कॉस से साइन बड़ा होता है, मतलब ये वैल्यू निगेटिव बिहेव करेगी इस क्वाड्रेंट के लिए या इस, अ, इंटरवल के लिए। तो ये रहेगा आपका cos x by two plus sine x by two, लेकिन यहां ये मॉडुलस निगेटिव रहेगा, है ना, मतलब यहां पे बनना चाहिए sine x by two minus cos x by two. कोई भी वैल्यू उठा के रखो आप, आपको समझ में आ जाएगा। Cos x by two plus sine x by two minus cos x by two minus minus plus sine x by two, तो ये इसके साथ कैंसल, ये दो कैंसल, तो कॉट इनवर्स क्या बन रहा है?
नहीं यहाँ पे गलत हो गया ना, यहाँ पे निगेटिव है ना ये, तो minus into minus plus sine x by two. अच्छा, अ, सबसे पहली बात कि ये, ये है क्या, ये है sine x by two minus cos x by two इस क्वाड्रेंट के लिए, मतलब साइन नेगेटिव बनेगा और ये माइनस माइनस प्लस पॉजिटिव बनेगा। तो यहाँ पे कैंसिल वाली ये टर्म होगी, ये वाली टर्म कैंसिल नहीं होगी, ऊपर वाला देखो ना सेम। तो ये क्या हो गया, टेन एक्स बाई टू, मतलब ये pi by two minus x by two, ये फंक्शन बना, डेरिवेटिव क्या है इसका माइनस वन बाई टू। तो मुझे ये वैल्यू रखने की जरूरत नहीं पड़ी, pi by two minus x by two answer आ गया सीधा। चलो, तो ये क्वेश्चन है आपका। अभी function f from R to R define हो रहा है और ये फंक्शन दे रखा है ऐसे, और लैम्बडा की वैल्यू निकालनी है जिसके लिए एफ डबल डैश जीरो एग्जिस्ट होता है, ठीक है। तो f dash x is equal to, यहां पे चेन रूल लगाना पड़ेगा, तो एक्स पावर फाइव और इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, cos one by x into minus one by x square plus sine one by x into five x power four plus ten x when x is less than zero. ये जीरो इफ एक्स इज जीरो। यहां पे चेन रूल लगाओ, चेन रूल मतलब प्रोडक्ट रूल, सॉरी। यहां पे रहेगा minus sine one by x into a minus minus plus one by x square plus cos of one by x into five x power four plus two lambda x, x less than zero के लिए। अभी वापस, वापस से आप, अ, ये लगाओ, f double dash x find करना है ना, f double dash zero exist जिस वैल्यू के लिए करता है उसके लिए लैम्बडा फाइंड करना है, f double dash zero exist जिस लिए करता है उसके लिए। तो यहां पे जरा ध्यान से देखना, लेकिन हम क्या करेंगे, पहले एफ डैश एक्स को सिंप्लीफाई वे में लिखेंगे, क्योंकि एफ डैश एक्स थोड़ा सिंप्लीफाई करके सिंप्लीफाई हो सकता है। तो यहां पे बचेगा एक्स क्यूब, तो minus x cube minus x cube cos of one by x minus x cube cos of one by x plus five x power four sine one by x plus five x power four sine one by x plus ten x.
और यहाँ पे क्या सिंप्लीफाई होगा? एक्चुअली यहाँ पे प्लस नहीं है, इंटू है, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो गया था। तो x cube, x cube sine one by x plus, plus five x power four, five x power four cos one by x plus two lambda x, x positive के लिए शायद, हाँ यहाँ पे एक्स पॉजिटिव है। चलो तो अभी एफ डबल डैश एक्स निकालो, तो यहाँ पे minus x cube as it is, इसका डेरिवेटिव क्या रहेगा, कॉस ऑफ वन, सॉरी इसका डेरिवेटिव रहेगा माइनस, यहाँ पे minus sine of one by x into minus one by x square plus cos one by x as it is, और इसका डेरिवेटिव रहेगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर। अभी यहाँ plus five x power four as it is, इसका डेरिवेटिव रहेगा cos one by x minus one by x square plus sine one by x five, मतलब ये twenty, twenty x cube plus ten, जब एक्स नेगेटिव है, ये तो जीरो है। यहां पे भी ऐसे ही बनेगा, x cube into cos of one by x minus one by x square plus sine of one by x into three x square plus five x power four minus sine of one by x into minus one by x square plus cos of one by x into twenty x cube plus two lambda when x is positive. अगर आप देखोगे तो f double dash zero minus, अगर मैं सेकंड डेरिवेटिव में जीरो माइनस रख दूं तो ये टर्म जीरो बन गई, ये टर्म जीरो बन गई, ये टर्म जीरो बन गई, ये भी टर्म जीरो बन गई, बचा टेन। और f double dash zero plus क्या है बच्चों, जीरो बन गया।
सॉरी जीरो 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 जीरो, बचा क्या, टू लैम्बडा। तो f डबल डैश जीरो एग्जिस्ट होने के लिए लैम्बडा निकालो, मतलब ये दोनों इक्वल होने चाहिए। तो टू लैम्बडा इक्वल टू टेन, तो लैम्बडा कितना मिलेगा बच्चा आपका फाइव। तो लैम्बडा का वैल्यू मिल गया आपको फाइव। आ रही बात समझ में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? अच्छा ये वाला क्वेश्चन है। तो इस फंक्शन का derivative with respect to this function, let's say this is u and this is v, और उसका वैल्यू निकालना है at x equal to one by two. देखो इसमें सब्स्टिट्यूशन क्या रखना पड़ेगा, x equal to tan theta रखना पड़ेगा। तो u क्या बनेगा, tan inverse of sec theta minus one upon tan theta. So u equal to tan inverse of one minus cos upon sine. अब आपको पता है कि ये two cos square sorry two sine square theta by two होगा और ये नीचे two sine theta by two cos theta by two होगा। तो यानी ये बन गया आपका थीटा बाई टू, यानी one by two tan inverse of x. अब ये वाला जो सेकंड फंक्शन है इसमें आपको क्या पुटअप करना पड़ेगा, साइन थीटा, है ना। तो v इक्वल टू क्या बनेगा बेटा, tan inverse of sine two theta upon cos two theta. तो v बन गया टू थीटा, यानी two tan in sorry sine inverse of x. अब x equal to one by two के लिए मुझे du by dv की वैल्यू चाहिए, du by dv, लेकिन मैंने अभी तो सिर्फ u और v निकाला है, ठीक है, डायरेक्टली कर देते फिर। Du by dv क्या होता है, du by dx upon dv by dx. तो u का डेरिवेटिव क्या बना, one by two into one upon one plus x square, और v का डेरिवेटिव क्या बना, यानी इसका two into one upon root one minus x square at x equal to one by two बोला है। तो du by dv equal to one by four into one by one plus one by four one upon under root one minus one by four. देखो तो वन बाय फोर इंटू ये कितना फोर अपॉन फाइव और ये कितना two upon root three, two upon root three. तो बेसिकली ये कैंसिल हो जाएंगे, तो five root three by two आ रहा है आंसर। आंसर क्या आ रहा है अपना five root three by two.
Five root three by two, नहीं नहीं, रूट थ्री बाय टेन आ रहा है, रूट थ्री बाय टेन आ रहा है, ये आता है root three by ten, root three by ten, ये आना चाहिए answer, root three by ten. तो अभी ये क्वेश्चन है आपका, ये, ये दिया, दे रखा है इंप्लिसिट फंक्शन जैसा कुछ, dx बाय dy निकालना है at pi by four comma pi by four. तो यहाँ पे सीधा मैं डेरिवेटिव निकाल लेता हूँ, अ, रूल यूज करेंगे, अ, u इंटू we वाला, है ना। तो first function as it is, first function as it is, और इसका derivative zero minus root two b into cos y का derivative minus sine y d y by d x, ठीक है, plus a minus root two b cos y as it is, और इसका डेरिवेटिव बनेगा zero plus root two b, ये प्लस का होगा minus sine x equal to कितना, जीरो। तो इसे उस साइड पे भेजा, भेजा जाए, हाँ ओके। मल्टीप्लाई करने की जरूरत है क्या, क्योंकि कैसे भी पाई बाय फोर पे, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे, put x equal to pi by four, y equal to pi by four, तो थोड़ा सिंप्लीफाई होगा, तो ये कैंसिल होगा, मतलब बचा सिर्फ ए प्लस बी। यहाँ पे b d y by d x, यहाँ पे ए माइनस बी, और यहाँ पे ये cancel, minus b is equal to zero, ठीक है। तो क्या बनेगा, a b plus b square d y by d x is equal to, मतलब मैं इसे राइट में भेज रहा हूं तो ये प्लस बी बनेगा, मतलब a b minus b square. तो d y by d x बनेगा, बी कॉमन निकालो ए माइनस बी, और यहां से भी बी कॉमन निकालो ए प्लस बी, ऐसे। तो ये dy by d x बना, लेकिन हमको पूछा गया है dx बाय dy, तो आंसर आपका आना चाहिए ये वाला। आंसर क्या आना चाहिए, ये। बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कुछ ऐसे।
dy by d x at x equal to zero निकालना है ये। तो सबसे पहले मुझे इस फंक्शन को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। के कॉस इनवर्स, इस थ्री बाय फाइव को अपन लिखेंगे कुछ कॉस अल्फा और इसे लिखेंगे साइन अल्फा। अरे बात समझ में? और ये कब लिख सकता हूं मैं? जब इन दोनों के स्क्वायर का सम वन होना चाहिए। देखो इन दोनों के स्क्वायर का सम वन है, तो y equal to summation k equal to one to six k cos inverse, इसे भी लिख सकता हूं, माइनस है ना, cos of alpha plus k x, यानी y इक्वल टू क्या बना बेटा, ये बाहर नहीं निकलेगा ना, हाँ, summation k equal to one to six k in bracket alpha plus k x, यानी y equal to summation k equal to one to six k alpha plus k square x। अब डेरिवेटिव करो, डेरिवेटिव का रूल पता है, समेशन के अंदर जाता है डेरिवेटिव, समेशन के अंदर जा सकता है डेरिवेटिव, तो समेशन के अंदर घुसा इसो इसे, तो zero plus k square, zero plus k square, तो यानी dy by d x equal to क्या है, के स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, n into n plus n, n मतलब कितना सिक्स है, into six plus one, two n plus one, thirteen upon six. तो ये एट एक्स इक्वल टू जीरो की जरूरत नहीं पड़ी, तो आंसर आपका आ जाना चाहिए 91। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड डेरिवेटिव निकालना है at theta equal to pi. तो यहां पे आपको पता है कि dy by D x क्या होगा, इसका differentiation with respect to theta, यानी minus two sine theta minus minus plus two sine two theta. आ रही बात समझ में? Upon two cos theta minus two sine two theta, तो ये कैंसिल ये कैंसिल, तो dy by d x equal to sine c minus sine d लगाओ। Sine c minus sine d में क्या होता है, two cos c plus d by two into sine c minus d by two, मतलब theta by two, whole divided by.
यहाँ, अ, हम्म, इसका डेरिवेटिव रहा ना कॉस टू थीटा। यहाँ basically cos C minus cos D है। Cos C minus cos D में two sine C plus D by two into sine D minus C by two, यहाँ माइनस साइन नहीं लिया ना मैंने, D minus C by two, यानी क्या बनेगा ये, आ रही बात समझ में? तो D Y by D X बनेगा cot of three theta by two. तो इसका सेकंड डेरिवेटिव मुझे निकालना है। सेकंड डेरिवेटिव में आपको पता है कि ये तो थीटा का फंक्शन है, तो यहाँ पे d by d x of cot of three theta by two into d theta by d x, यहाँ पे डी थीटा। आ रही बात समझ में? तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा, minus cosec square three theta by two into theta by three by two into d theta by d x. D theta by d x क्या होगा, इसका उल्टा, ये d x by d theta है ना, इसका उल्टा यानी one upon two cos theta minus two cos two theta. चलो मैं अभी इसे थोड़ा सा, अ, नेक्स्ट पेज पे कर लेता हूं, और at theta equal to pi भी मुझे रखना है। नेक्स्ट पेज पे इसको जरा लिख लेता हूं मैं सिंप्लीफाई वे से। D square y by d x square minus three by four minus three, अ, ये टू कॉमन निकाला मैंने, minus three by four cosec square three theta by two, cosec square three theta by two into one upon, वही फॉर्मूला लगाओ, two sine C minus sine D का, two sine C minus D by two, C minus D by two मतलब ये, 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 ये वाली टर्म बनेगी three theta by two into sine of theta by two. आ रही बात समझ में? तो ये होगा बेटा आपका minus three by eight, minus three by eight, ये one upon sine square three theta by two into one upon sine of three theta by two तो at theta equal to pi, तो minus three by eight one upon sine square sine three pi by two minus one का स्क्वायर कितना, प्लस वन, यहां पे माइनस वन और यहां पे प्लस वन, तो ये कुल मिला के आपका आंसर बना प्लस थ्री बाई एट। ये आपका plus three by eight option. अरे बात समझ में? यहाँ पे क्वेश्चन क्या किया है, y equal to y of x is implicit function such that, ये मेरा फंक्शन है, है ना, तो उसका सेकंड डेरिवेटिव निकालना है। चलो इसका डेरिवेटिव निकाल लेते हैं। One upon x plus y, one plus d y by d x is equal to four x into d y by d x plus y, ठीक है। लेकिन मुझे सेकंड डेरिवेटिव निकालना है, सेकंड डेरिवेटिव निकालना है। थोड़ा ये फर्स्ट डेरिवेटिव अच्छे से सिंप्लीफाई करें। Four x d y by d x plus four y, ठीक है। तो one by x plus y minus four x d y by d x equal to four y minus one upon x plus y. So one minus four x square minus four x y upon x plus y d y by d x is equal to four x y minus sorry plus four y square minus one upon x plus y. तो ये x plus y x plus y cancel हो गया। अभी देखिए जरा आराम से कि सेकंड डेरिवेटिव तो मुझे निकालना है, क्या ये थोड़ा बहुत सिंप्लीफाई हो सकता है? At x equal to zero बोला है उसने, तो सेकंड डेरिवेटिव मुझे निकालना ही पड़ेगा क्या, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। तो देखिए अभी dy by d x equal to क्या जा रहा है, dy by d x equal to जा रहा है आपका four x y plus four y square minus one upon one minus four x square minus four x y minus four x y. अभी इसका और एक बार डेरिवेटिव का मतलब हुआ कि आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा ऐसे one minus four x square minus four x y v as it is इसका डेरिवेटिव मतलब four x d y by d x plus y plus eight plus eight d y by d x minus zero minus ये आपका वी, अ, अब ये एज इट इज और इसका ये इसका derivative zero minus eight x minus four x d y by d x minus four y ऐसे। देखो यहां मुझे dy by d x की जरूरत पड़ने वाली है। इसका मतलब जब x जीरो होगा तब y कितना होगा, x जब जीरो होगा यानी log y equal to zero यानी y equal to one। x जब जीरो होगा तब y वन होगा। तो सबसे पहले तो मैं dy by dx की वैल्यू निकालूं, तो dy by dx कितना होगा, x जीरो होगा तो y वन होगा, ये तो थ्री, dy by dx का वैल्यू थ्री है। यहां पे भी x जब जीरो होगा तब y कितना होगा, वन होगा। तो सेकंड डेरिवेटिव का वैल्यू कैसे निकाले, equal to one minus zero minus zero into zero plus one plus twenty four minus zero plus y का वैल्यू कितना है बेटा, y का वैल्यू वन है, तो zero minus zero minus zero minus eight, sorry minus four whole divided by one minus zero plus zero या माइनस जीरो। चलो हाँ, तो ये, ये तो वन बना, तो ये बन गया twenty five minus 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 plus twelve upon one, तो आंसर क्या मिला आपका थर्टी सेवन। इस क्वेश्चन में बोला है कि रोल्स थ्योरम होल्ड होता है इस फंक्शन के लिए for that interval at this point, तो टू बी प्लस सी निकालो। याद आ रहा है रोल्स थ्योरम क्या होता है? रोल्स थ्योरम में मैं आपको एक बार रिवाइज कराता हूं। Function f is continuous and differentiable चाहिए होता है इन ए कॉमा बी।
F of A should be equal to f of B, और वहां पे एक पॉइंट कम से कम ऐसा मिले जिसका डेरिवेटिव जीरो हो उस इंटरवल में। उसने तो सीधा बोला है कि वन बाय टू के लिए, अ, रोल्स थ्योरम होल्ड होता है। मतलब एक तो चीज है कि f of minus one f of one है and f dash one by two आपका क्या है, जीरो है। उसने बोला है कि इस पॉइंट के लिए रोल्स थ्योरम सेटिस्फाई होता है, मतलब वही ये पॉइंट है। तो एफ ऑफ माइनस वन कितना है, minus two plus B minus C, minus two plus B minus C, और ये कितना है, two plus B plus C. तो यहां पे बी भी cancel, minus four equal to two C, C कितना बना बेटा, माइनस टू। अभी f dash one by two, अ, कितना आएगा, six x square plus two B x plus C equal to zero. तो six into one by two का square plus two B into one by two plus C. आ रही बात समझ में? सी की वैल्यू भी रखते चलेंगे। ये सिक्स बाई फोर मतलब कितना, थ्री बाई टू, ये two two cancel, plus B और ये, ये, तो ये minus one by two plus B, तो बी का वैल्यू कितना मिला बेटा, वन बाई टू। क्या मुझे फाइंड करना है, मुझे फाइंड करना है बेटा ये, तो two into one by two minus two, तो आंसर मिला माइनस वन। एक क्वेश्चन दिया है, a spherical iron ball of ten centimetre. देखो एक स्फेरिकल आयरन बॉल है टेन सेंटीमीटर का, ठीक है, और उसके ऊपर एक लेयर है, उसके ऊपर एक आइस की लेयर है, उसके ऊपर एक आइस की छोटी सी लेयर है, यूनिफॉर्म है, और वो मेल्ट हो रहा है, मतलब कि वॉल्यूम कम हो रहा है इस रेट से, और इसका डायमीटर, सॉरी, इसका रेडियस टेन है। मान लो कि इसका रेडियस यक्स है, मतलब सॉरी थिकनेस, थिकनेस कितनी माना मैंने, यक्स माना। तो बेटा वॉल्यूम क्या हो गया, स्पीयर का वॉल्यूम होता है pi by three, sorry four, four by, uh, four by three pi r cube, R होता है रेडियस, लेकिन मैं इसके साथ ले रहा हूं क्योंकि इसने बोला है कि थिकनेस, अ, आहे uniform thickness and melt, melt हो रहा है, मतलब पूरा बॉल ही मेल्ट हो रहा है। तो ये थिकनेस क्या होगी, टेन प्लस यक्स।
आ रही बात समझ में? पूरा मेल्ट हो रहा है ना वो, और उसने बोला है कि उसका रेट 50 है, उसका रेट 50 है, तो dv बाई dt निकाला जाए तो dv बाई dt बनेगा four by three pi two ten plus x into d x by d t, two into ten plus x d x by d t. अभी डी ये दिया हुआ है 50, तो ये eight by three pi into pi plus x into d x by d t, और यही निकालना है मुझे। लेकिन कब निकालना है? थिकनेस डिक्रीज होने का रेट मुझे निकालना है। कब निकालना है? जब थिकनेस 5 होगी, यानी 50 इक्वल टू एट बाई थ्री पाई का क्या करें, अच्छा पाई में है, इंटू कितना 15, तो थ्री फाइव जा फाइव टेन जा, तो फाइव अपॉन कितना फोर पाई इक्वल टू क्या बना आपका, ये आपका बना d x by d t. Five two five जा टू फोर जा, सही तो है, फाइव अपॉन सिक्स पाई ऑप्शन दिख रहा है, फोर बाई थ्री, अच्छा यहां पे गलती हो गई, क्यूब होता है ना, ये क्यूब होता है, इससे मतलब क्या है, यहाँ पे थ्री होगा, यहाँ पे टू होगा। मैंने बोलता, बोलते हुए थ्री बोला था, बोलते हुए थ्री बोला था, क्यूब बोला था, लेकिन लिखने में मेरा स्क्वायर हो गया गलती से। हाँ, तो ये मेरे पास कितना है, 50 है, और फोर पाई टेन प्लस एक्स यानी fifteen d x by d t, ठीक है। तो अभी देखो 50 अपॉन फोर पाई इंटू फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन d x by d t, तो टेन टू टू जा टू फाइव जा एंड अगेन फाइव थ्री जा, तो ये तो इस, इस हिसाब से आ रहा है, अ, एटीन पाई। देखो ऐसे आता है वन अपॉन एटीन पाई। अभी ये आपके पास इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन का एक क्वेश्चन दिख रहा है। आपको पता है कि इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन कैसे डिसाइड किया जाता है, एफ डैश एक्स से। तो ये कितना हुआ बेटा, ये हो गया twelve sine cube x into cos x twelve sine cube x into cos x, यहां पे हो गया thirty sine square x into cos x, और यहां पे होगा twelve sine x into cos x, और ये जीरो। तो यहां से कॉमन क्या निकलेगा, यहां से कॉमन निकलेगा six sine x cos x, तो फिर क्या बचेगा, two sine square x plus five sine x cos x, नहीं कॉस एक्स नहीं निकलेगा ना, फाइव साइन एक्स की तो कॉस एक्स पहले कॉमन निकला है, प्लस टू, तो ये होगा आपका six sine x cos x, ये टू टू जा फोर, मतलब two sine square x plus four sine x plus sine x plus two, six sine x cos x, two sine x common तो sine x plus two plus one common तो साइन एक्स प्लस टू। तो इसका एफ डैश एक्स अभी बना six sine x cos x into sine x plus two into two sine x plus one. देखो ये तो कभी होगा नहीं, है ना, इसको तो भूल ही जाओ। अभी आप बोलोगे कि सर इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के लिए f dash x positive negative वाला केस देखना होता है, लेकिन मैं थोड़ा सा देख लूं कि ये जीरो कहां पे होता है। जीरो होगा माइनस पाई बाय सिक्स, तो ये थोड़ा सा अपने काम करेंगे, pi by six zero pi by six and pi by two में थोड़ा नेचर देख लेंगे इस फंक्शन का कैसा है। अगर मैं देखूं तो मैं अगर कोई भी एक वैल्यू ले लूं जीरो टू नाइन्टी में, चलो पाई बाय सिक्स ही ले लेते हैं, तो पॉजिटिव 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 रहेगा ऊपर। इस इंटरवल में।
निगेटिव पॉजिटिव ये तो ये ऐसे आ रहा है ना, यहां माइनस है यहां प्लस है, तो एफ डैश एक्स जो है वो निगेटिव है अगर आपका इंटरवल ऐसा है तो। तो आंसर आएगा आपका ये minus pi by six to zero. अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये आपका टेंजेंट नॉर्मल वाला क्वेश्चन है। देखो फर्स्ट लाइन क्या बोली है, let the normals of all points pass through a fixed point A comma B. Circle के बारे में आपको पता है कि सर्कल के सारे नॉर्मल्स सेंटर से पास होते हैं, मतलब आपका जो सर्कल है, आपका जो सर्कल है उसका सेंटर ए कॉमा बी होगा, इतना पता है। चलो मैं इसे ओ मान लेता हूं, और ये सर्कल पास हो रहा है बोल रहा है ये है ना, तो यहां से, तो यहां से एक रिलेशन है अपने पास OP square equal to OQ square. तो मैंने स्क्वायर किया है, इसका मतलब क्या हुआ, a minus three bracket square b plus three bracket square equal to a minus four bracket square और b plus two root two bracket square. इसको सॉल्व करेंगे। देखो यहां पे ए की वैल्यू क्या दे रखी है, three plus two root two B दे रखी है, तो ये वाली वैल्यू यहां पे रखेंगे, three three plus two root two B minus three का square plus B plus three का स्क्वायर। ए कितना है, three plus two root two B minus four इसका square plus B plus two root two का स्क्वायर। यहां से आपको क्या मिलेगा, यहां से आपको मिलेगा बी। तो ये थ्री थ्री कैंसिल हो गया, two root two, two root two B मतलब, सॉरी, हाँ अभी देखो यहाँ पे टू एट, यहाँ पे क्या मिलेगा, eight B square plus B square plus six B plus nine, और यहाँ पे एक्चुअली क्या है, two root two B minus one का स्क्वायर, तो eight B square equal to में ना, हाँ equal to eight B square minus four root two B plus one.
Four root two b plus one plus b square plus four root two b b square plus four root two b plus eight. तो यहाँ पे देखो एट बी स्क्वायर और ये कैंसिल हो गया, ये वाली टर्म और ये वाली टर्म भी कैंसिल हो गई, तो बचा क्या, ये बी स्क्वायर बी स्क्वायर भी कैंसिल हुए, तो six b plus nine equal to nine, तो बी क्या मिला मुझे, जीरो। देयरफॉर ए क्या मिला, three minus two root three a था ना, ए कितना मिला मुझे, थ्री। चाहिए क्या मुझे इसकी value, a square plus a b plus b square की वैल्यू। तो ए स्क्वायर कितना हो गया, नाइन, ये जीरो जीरो, तो आपका आंसर आ जाना चाहिए नाइन। ऐसे सबसे पहला लाइन जो है ना सबसे इंपॉर्टेंट है, एक फिक्स पॉइंट से सारे नॉर्मल पास होते हैं, ऐसे हो सकता है सिर्फ सिर्फ सर्कल में। अब ये मैक्सिमम मिनिमम वाला क्वेश्चन है। देखो एफ ऑफ एक्स एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है, इसका मतलब a x cube plus b x square plus c x plus d, मुझे चार अननोन फाइंड करने पड़ेंगे। सबसे पहले मुझे बोला गया है f of one minus ten है, तो इसे मैं सॉल्व करूं तो माइनस ए माइनस क्यों, a plus b plus c plus d minus ten. Let's see equation number two. F of minus one को सिक्स बोला है, तो minus a plus b minus c minus d, ठीक है बाद में देखेंगे इसका। अभी देखो एफ डैश एक्स क्या आएगा, एफ डैश एक्स आएगा आपका three a x square plus two b x plus c, और एफ डैश वन क्या होगा, जीरो, क्योंकि उसने बोला है कि has local minima at x equal to one, तो एफ वन जीरो होगा। So three a plus two b plus c equal to zero, equation number four. F double dash x क्या होगा, six a x plus two b, और यहां बोला है कि एफ डैश एक्स का मिनिमम माइनस वन है, मतलब f double dash minus one zero होना चाहिए, यानी minus six a plus two b equal to zero, यानी b equal to three a. ये मेरा इक्वेशन नंबर फाइव है। और यहां देखो, यहां यहां से ए कैंसिल हो रहा है, सी भी कैंसिल हो रहा है, तो बी और डी में इक्वेशन आ रहा है, है ना, बी और डी में इक्वेशन आ रहा है। ए और बी में कहाँ इक्वेशन है? यहां पे बी और डी में इक्वेशन आ रहा है ना। हम्म, अभी बस इसको सॉल्व करने की देर है, बाकी कुछ नहीं। सारे इक्वेशंस को मिला के सॉल्व करना है, इसमें रखना है और एफ ऑफ थ्री आपको मिल जाएगा। तो अभी देखो, यहां अगर मैं बी की वैल्यू रखूं तो मुझे ए और सी में इक्वेशन आएगा। एक काम करते फिर इन दो इक्वेशन को ऐड नहीं सब्ट्रैक्ट करते, यानी प्लस माइनस प्लस माइनस, तो क्या होगा? सी नहीं, ये काम नहीं करेगा, ये काम नहीं करेगा। ठीक है, मुझे ऐसे ही सॉल्व करना पड़ेगा। अब क्या करूं, यहां से मुझे, अ, अगर मैं ए और सी हटाऊं तो बी और डी में इक्वेशन आ रहा है। इसमें इक्वेशन आ रहा है बी और डी में, ठीक है। तो यहां से अभी मुझे ए बी सी डी निकालना पड़ेगा, दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं। मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म ढूंढ रहा था कि कुछ अलग से कर सकते क्या। तो अगर मैं इनको सब्ट्रैक्ट करूं तो बी और डी कैंसिल होंगे, ए और सी में इक्वेशन आएगा। अच्छा, यहां पे भी ए और सी में, हाँ सही है, यही काम करना पड़ेगा। ये देखो, प्लस माइनस प्लस माइनस, ये डी डी कैंसिल, ये बी बी कैंसिल, तो ये कितना आ रहा है, two A plus two C equal to minus four. तो A plus C equal to कितना, माइनस टू। और यहां देखिए आप, बी की वैल्यू थ्री ए यहां पे रखी आपने, बी की वैल्यू थ्री ए यहां पे रखी, तो three A plus six A, B की वैल्यू थ्री ए प्लस सी, तो ये नाइन ए प्लस सी, तो सी का वैल्यू कितना है बेटा, सी का वैल्यू है माइनस नाइन ए। ये अगर सी की वैल्यू माइनस नाइन ए यहां पे रखूं तो सी की वैल्यू माइनस नाइन ए, तो ए माइनस नाइन ए कितना, ए माइनस नाइन ए माइनस एट ए, तो ये डिनोमिनेटर में आ रहा है। ठीक है, आ रही बात समझ में? तो यहाँ पे सारे इक्वेशंस एक बार आप वेरीफाई कर देंगे अपन, सारी इक्वेशंस सही है क्या आपने, आराम से एक बार वेरीफाई कर देंगे तो शायद से इसका आंसर आपको मिल जाएगा।
क्यूबिक पॉलिनोमियल है ना, सारे इक्वेशंस एक बार वेरीफाई करने पड़ेंगे। C equal to minus nine a, तो टेन, अच्छा यहाँ पे साइन चेंज करना भूल गए ना अपन, यहाँ पे साइन चेंज करना भूल गए, इसका साइन भी तो चेंज होगा, तो माइनस सिक्सटीन, हाँ अब सही है, तो ये बन जाएगा आपका माइनस सिक्सटीन, ठीक है। ये माइनस सिक्सटीन बन गया तो ये बनेगा आपका माइनस एट। अब देखो आराम से, सी का वैल्यू माइनस नाइन है, ए माइनस नाइन ए कितना, minus eight a, minus eight a मतलब ए का वैल्यू कितना, वन, ए अगर वन है तो सी कितना है, तो सी आपका माइनस नाइन है। ए अगर वन है तो बी कितना है आपका, थ्री है। अभी किस में रखेंगे आप, क्या मिला, ए बी सी मिले, अब डी चाहिए, इसमें रखना पड़ेगा। इसमें अगर आप रखोगे, इसमें अगर आप रखोगे तो यहां पे one plus three minus nine plus D equal to minus ten, ऐसा है ना। तो ये चार में से पा-, नौ गए माइनस पांच, तो डी कितना बना, माइनस पांच, डी कितना बना, माइनस पांच। देखो ए बी सी डी की वैल्यू मिल गई। अब आगे जाएंगे तो फंक्शन क्या बना अपना, फंक्शन बना अपना x cube plus b x square, मतलब three x square plus three x square plus c x, मतलब माइनस नाइन एक्स, और डी की वैल्यू कितनी है आपकी, माइनस फाइव। नाउ आपको फाइंड क्या करना है, आपको फाइंड करना है एफ ऑफ थ्री बेटा। तो एफ ऑफ थ्री क्या बनेगा, twenty seven plus twenty seven minus twenty seven minus five, तो आपका आंसर आना चाहिए बहुत आराम से ट्वेंटी टू, आराम से ट्वेंटी टू। हम्म, तो इसके साथ अपना डिफरेन्शियल कैल्क्युलस लेसन खत्म हुआ। Thank you.